नमस्कार प्रिय विद्यार्थीगण, आप सभी विद्यार्थियों का हमारे YouTube channel पर एक बार एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं laghu aur guru वर्णों को। ठीक है, तो जैसे कोई भी शब्द दिया गया है या, या कोई दोहा दिया गया है तो कोई इस अगर पूछ दे कि इसमें मात्राओं की संख्या बताइए तो कैसे बताएंगे, तो उसी को हम लोग इसमें देखेंगे। laghu aur guru कहने का मतलब एक मात्रा और दो मात्रा, जिसको ह्रस्व और दीर्घ भी कहते हैं। ठीक है, ह्रस्व और दीर्घ भी कहते हैं। तो इसी को देखेंगे और बहुत आसानी से, बहुत सरल तरीका से देखेंगे, बहुत आसानी से देखेंगे। अगर आप कभी नहीं पढ़े हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आज के बाद फिर कभी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आज के बाद आप समझ जाएंगे। तो देखिए, लघु एक तरफ और एक तरफ गुरु। ठीक है, लघु को और क्या कहते हैं? लघु को ह्रस्व भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? ह्रस्व भी कहा जाता है। और गुरु को एक नाम गुरु का और है, दीर्घ भी कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? दीर्घ भी कहते हैं। और इसका लघु का चिन्ह होता है ए, एक खड़ी पाई, और गुरु का चिन्ह होता है ऐसे यस, यस टाइप का रहता है। ठीक है, गुरु का चिन्ह है। तो चलिए देखते हैं, दोनों को अलग कर लेते हैं, कितना गुरु, कौन कौन गुरु होते हैं, कौन कौन लघु होते हैं, देख लेते हैं। तो चलिए देखते हैं, इधर लघु हैं, इधर गुरु वर्ण सभी हम लिख रहे हैं, तो आप लोग ध्यान दीजिए। जैसे लघु को एक मात्रा भी कहते हैं, मतलब <clears throat> जो लघु वर्ण होते हैं उनको बोलने में एक मात्रा का समय लगता है, उच्चारण में एक मात्रा का समय लगता है। ठीक है, लघु वर्ण के उच्चारण में एक मात्रा का समय लगता है। ठीक है, लघु वर्णों के उच्चारण में, वर्णों के उच्चारण में, उच्चारण में मतलब बोलने में एक मात्रा का समय लगता है, एक मात्रा का समय लगता है। कहने का मतलब कम समय लगता है, लगता है। ठीक है, और गुरु वर्णों को बोलने में, वर्णों को बोलने में या उच्चारण में, गुरु वर्णों के उच्चारण में दो मात्रा का समय लगता है, ठीक है, यानी अधिक समय लगता है, कहने, कहने का मतलब अधिक समय लगता है, ठीक। देखिए लघु वर्णों को बोलने में एक मात्रा का समय लगता है, यानी कम समय। गुरु वर्णों के उच्चारण में दो मात्रा का समय लगता है, यानी अधिक समय, ठीक है। लघु का डबल लगता है इसमें, गुरु को, गुरु वर्ण को बोलने में लघु वर्ण का डबल समय लगता है। तो देखिए कौन कौन से लघु होते हैं वर्ण, कौन कौन से दीर्घ होते हैं, इसको हम लोग ध्यान से देखते हैं। तो लघु होते हैं जैसे अ, स्वर ले लीजिए पहले, अ, छोटी ई, छोटा उ और री, ये सभी क्या हैं? लघु वर्ण हैं, ठीक है, स्वर हैं और लघु हैं ये सभी। और दीर्घ गुरु क्या होते हैं, यानी दीर्घ क्या होते हैं? आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ, औ, ये सभी क्या हैं? ये सभी हैं गुरु हैं, यानी दीर्घ हैं, ठीक है, गुरु हैं यानी क्या है? दीर्घ हैं, ठीक है। ये सभी क्या हैं? लघु हैं, ये सभी दीर्घ हैं। चाहे अ की मात्रा व्यंजन, अ की मात्रा वाले व्यंजन आ जाएं, जैसे क आ गया तो ये इसमें भी एक है, छोटी ई है तो छोटी की भी हो सकती है, छोटी खी भी हो सकती है, कुछ भी हो सक-, सकता है व्यंजन, मतलब मात्राएं यही होनी चाहिए। और कु भी हो सकता है, छोटा कु, जैसे क्री हो गया, री की मात्रा। और इसमें देखिए कोई भी व्यंजन आ सकते हैं, जैसे का हो गया, बड़ी की हो गई, बड़ा कु हो गया, के हो गया, कै हो गया, को हो गया या क हो गया। तो ये सभी भी आते हैं, तभी तब पर भी दो मात्रा गिने जाएंगे। अगर इसमें से आते हैं तो एक मात्रा गिनेंगे, ठीक है। और एक मात्रा किसमें गिनेंगे? अगर चंद्रकामा वाला आ रहा है, जैसे अ में चंद्रकामा है ऊपर, या चंद्रबिंदु कहने का मतलब है, तो इसको भी एक मात्रा गिनते हैं। जैसे या तो अ नहीं है, व्यंजन कोई है, इसके ऊपर भी ऐसे लगा है, तब पर भी एक ही गिना जाएगा, ठीक है, एक ही गिना जाएगा। और दो किस में गिनेंगे? इसमें अगर कहने का मतलब अंग और अह, ये दोनों भी, दोनों भी क्या हैं, दो गिने जाएंगे, कहने का मतलब गुरु हैं ये दोनों भी। या कोई व्यंजन वर्ण भी हो सकता है, जैसे कंग हो गया, या या जैसे अह की मात्रा वाला कोई हो गया, जैसे प्रातः, तो इसमें भी दो गिनेंगे यहाँ पे तह में, ठीक है, और इसमें भी दो गिनेंगे। और दो और किस में गिनते हैं, दो और गिनते हैं, जैसे हलंत वाला वर्ण, हल वाला वर्ण आ जाता है, जैसे, जैसे आ, क्या ले लें, सत्य, ये नहीं दूसरा ले लेकर देख रहे हैं, जैसे, जैसे हो गया, हाँ, अर्धाक्षर अगर आता है, अर्धाक्षर अगर आता है तो अर्धाक्षर का पूर्ववर्ती, अर्धाक्षर का पूर्व वर्ण क्या हो जाएगा, दो मात्रा गिनेंगे। जैसे, जैसे क्या, जैसे सत्य, जैसे सत्य, तो आधा वर्ण क्या आया है, आधा त आया है, तो स जो हो जाएगा, स में दो गिना जाएगा, ठीक है, दो, दो मात्रा गिना जाएगा किसमें, स में। कहने का मतलब अर्धाक्षर का पूर्व वर्ण दो हो गिना जाएगा, कहने का मतलब पूर्व वर्ण क्या हो जाएगा, गुरु हो जाएगा, ठीक है। ये समझ में आया होगा आप लोगों को। तो यही है laghu aur guru, यही है। अगर इधर के वर्ण आते हैं तो गुरु गिनेंगे, कहने का मतलब दो मात्रा गिना जाएगा। अगर इधर के वर्ण आते हैं तो एक मात्रा गिनेंगे, कहने का मतलब लघु कहा जाएगा, एक मात्रा की गिनती होगी, ठीक है। तो ये आप लोग समझे होंगे, हमें विश्वास है। तो और हलंत वाला वर्ण के पहले का वर्ण भी होता है दो मात्रा, जैसे सत्यम, ये छोड़िए कौन सा ले लें, जैसे सुंदरम, तो हलंत इसमें लगा है म में, तो इसमें एक प्लस हो जाएगा। कहने का मतलब र जो है, र में दो मात्रा गिनेंगे, ठीक है। हलंत का पूर्ववर्ती भी होता है दो मात्रा, कहने का मतलब हलंत का पूर्ववर्ण भी क्या होता है, दो मात्रा गिना जाता है, ठीक है। हलंत का पूर्ववर्ण भी दो मात्रा गिना जाता है। दिख नहीं रहा है इसमें, ऊपर लिख देते हैं सत्यम सुंदरम, सुंदरम। ये अगर हलंत म में लगा है तो र में दो मात्रा गिना जाएगा। कहने का मतलब हलंत, हलंत का पूर्व वर्ण क्या होता है, दो मात्रा गिनते हैं, दो मात्रा, ठीक है। या अर्धाक्षर का पूर्व वर्ण है तब पर भी दो मात्रा गिनते हैं। अर्धाक्षर, आधा अक्षर कहने का मतलब आधा अक्षर आया है बीच में तो उसके पहले वाले वर्ण में दो, दो मात्रा गिनते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग देख लेते हैं, उदाहरण एक देखते हैं, उदाहरण के द्वारा समझेंगे तो सही रहेगा। तो मिटा दें, मिटा दें, आ जाएगा कि नहीं, नहीं आएगा, चलो मिटा देते हैं।